Hi everyone, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं धनिए की hari chutney. ये मैंने धनिया ले लिया है, ये आप देख सकते हैं एकदम फ्रेश धनिया मैंने लिया है। इसके साथ मैं लूँगी एक साबुत अदरक। आप इसको थोड़ा सा छील सकते हैं क्योंकि हम बाद में इसको घिसेंगे। ये मैंने लिया हरी मिर्च। आपको जितनी मिर्च खाना पसंद हो आप उसके अकॉर्डिंग इसमें मिर्चें डाल सकते हैं। अब हम इसको पीसने की तैयारी करेंगे। सबसे पहले मैंने जो अपनी हरी मिर्च थी उनको छोटे कुछ पीसेस में तोड़ लिया है। उसके बाद मैं जो अदरक है उसको घिस लूँगी थोड़ा सा। फिर मेरा जो कोरिएंडर है यानी कि धनिया, उसको मैं थोड़ा छोटे छोटे पीसेस में काट लूँगी ताकि मिक्सर में डालने के लिए ये इजी रहे मेरे लिए। आप देख सकते हैं मैंने ये अदरक ले लिया है, ये रही मेरी मिर्चियाँ। अब मैं इसमें अपना धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके धनिया डालना चालू करूँगी। ये करने के बाद इसमें मैं एक पूरा नींबू निचोड़ लूँगी। आप इसका सीड्स हटाना ध्यान रखिएगा। आप चाहे तो लेमन स्क्वीज़र्स भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने हाथ से ही लेमन को स्क्वीज़ कर लिया है। अब हम इसको मिक्सर में पीस लेंगे अच्छे से। थोड़ा सा पानी मिला लीजिएगा आप ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो जाए। ग्राइंड करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ अपना bajaj का Food Processor. ये मेरे पास काफ़ी टाइम से एंड काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है, बहुत अच्छे से काम करता है। इसमें मेरे पास Food Processor भी है एंड मेरे पास ग्राइंडर भी है, मिक्सर ग्राइंडर। इसके बाद मैं इसमें Hing का अचार ऐड करूँगी। आप चाहे तो कच्ची आम्बिया यूज़ कर सकते हैं, आप ज़्यादा चाहे तो आप लेमन यूज़ कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा Hing का अचार यूज़ करा है, काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। आप देख सकते हैं मेरी chutney हल्की बारीक पिस गई है। इसमें आप बहुत थोड़ा पानी मिला सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी पीस सकते हैं।
आप देख सकते हैं मेरी chutney काफ़ी अच्छे से बारीक पिस गई है। आप थोड़ी और, हम इसको थोड़ी सी और बारीक करेंगे। ये देखिए, ये जो इसमें थोड़ा थोड़ा सा दाना बचा हुआ है, थोड़ी सी स्टिक्स बच रही हैं कोरिएंडर की, इन्हें भी हमें पीसना है। आप एक बार नीचे से ज़रूर मिक्सर चला लीजिएगा ताकि जो भी थोड़ा बहुत बच रहा है पीसने से वो अच्छे से पिस जाए। और मैंने थोड़ा इसमें पानी भी ऐड कर दिया है। ये देखिए, मेरी chutney अच्छे से बारीक पिस गई है। अब इसके बाद हम इसमें ingredients ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने यूज़ करा है रामदेव का Strong Hing. ये काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद मैं डालूँगी Jeera एक चम्मच। उसके बाद मैं डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। फिर से हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। एंड ये देखिए मेरी chutney अच्छे से रेडी हो गई है। काफ़ी काफ़ी ज़्यादा बारीक पिसी है मेरी chutney, ये देख सकते हैं आप, काफ़ी चटपटी। आप अपने घर में ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, एकदम चटपटी कुछ मिनटों में बनने वाली hari chutney. Thank you.